Hello friends, welcome to my channel. मैं Himani yadav आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। जैसे कि आपने देख ही लिया है थाली में आज हमारे क्या है, तो आज हम उसी के ऊपर रेसिपी बनाने वाले हैं। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करते
हैं। यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम काबुली चने लिए हैं, जो कि मैंने रात भर भिगोने रख दिए थे ओवरनाइट के लिए। और यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। इन सभी को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं यहाँ पे चाय पत्ती और इलायची लूँगी। मैं तीन इलायची लिए, थोड़ी सी आधा चम्मच चाय पत्ती लिए। अगर बाहर और मार्केट जैसे आपको छोले चाहिए घर पर ही वो टेस्टी, तो आपको ये डालना कंपलसरी है, आपको ये डालने पड़ेंगे। अच्छे टेस्ट भी आता है और अच्छा कलरिंग भी आता है इससे। अब मैं यहाँ पे एक लीटर के समथिंग पानी डाल दूँगी इसमें, जिससे कि अच्छे से ये बॉयल हो जाए। और ये पानी हमें फेंकना नहीं है, ये पानी हमें रीयूज़ करना है, यानी कि दोबारा इसी पानी को हम यूज़ करेंगे। और इसमें थोड़ा सा टेस्ट के लिए थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। अब यहाँ पे मैं अच्छे से इसे प्रेशर कुकर कर लूँगी अच्छे से, दो सीटियाँ आने तक इसे बॉईल करूँगी मैं अच्छे से। और उसके बाद मैं तब तक तैयारी करती हूँ। मैं आलू है यहाँ पे मैंने घोल बना लिया और नॉर्मल मसाले हैं, टमाटर की प्यूरी है, प्याज है, अदरक है, लहसुन है, ये सब मैंने तैयारी पहले से कर रखी थी। और यहाँ पर कुछ खड़े मसाले हैं जिसको हम डालेंगे अपने छोलों में। अगर मार्केट जैसे बनाने हैं तो फिर तो इतना सारा सामान चाहिए ही चाहिए। और आपको एक इम्पोर्टेंट बात बताऊँ, अगर मार्केट जैसा चाहिए तो आपको कढ़ाई की, लोहे की कढ़ाई में बनाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इससे टेस्ट भी आता है और ऊपर से कलरिंग बहुत अच्छी आती है इसमें। इसलिए आप है ना लोहे की कढ़ाई में ज़्यादा बन, बनाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसे मैं राई का तड़का लगा दूँगी इसमें। अब मैं इसमें प्याज और अपने इसमें कुछ खड़े मसाले डालूँगी, जैसे कि दालचीनी हुई मेरी। अब मैं इसमें लहसुन डाल दिया है मैंने थोड़ा सा, और यहाँ पे मैंने जो चॉप की हुई गार्लिक और प्याज रखी हुई थी वो डाल दी है। मिर्च को मैं बाद में डालूँगी, क्योंकि अभी डालूँगी तो धसका उड़ेगा, इसलिए अभी नहीं डालूँगी। मिर्च को मैं सबसे बाद में डालना प्रेफर करती हूँ। तो आप भी ऐसे ही बनाइएगा। देखिए अच्छे से गोल्डन हल्का सा भून लेंगे, इसे गोल्डन ब्राउन करेंगे, हल्का सा ही, ज़्यादा भी नहीं करेंगे। और देखिए अच्छे से मसाला हमारा थोड़ा थोड़ा भुनने लगा है। मैंने इसमें खड़े मसाले सारे डाल दिए थे और इसमें मैंने टमाटर की जो प्यूरी है वो डाल दी है। कुछ लोग पीसेस करके इसके डालते हैं, टमाटर के मज़ा नहीं देता। इसमें प्यूरी करके आप डाल बनाइए इसकी प्यूरी तो बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है और एकदम ग्रेवी भी बहुत अच्छी बनती है। इसमें थोड़ा सा नमक और डालेंगे हम, स्वाद अनुसार डालिएगा आप, ज़्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि पहले से ही हमने डाल रखा है। यहाँ पे सूखा धनिया डाल दिया मैंने, हल्दी भी डाल दी है। अब इनको हम मिला लेंगे अच्छे से, थोड़ा सा भून लेंगे। जब तक भूनेंगे जब तक इसमें थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च भी डालेंगे और जब तक भूनेंगे जब तक इसमें अच्छे से कम तेल ना छोड़ दे मसाला हमारा, क्योंकि तभी पता चलता है। देखिए आपको दिख रहा है कि कितने अच्छे से हमारा मसाला पक चुका है। इसमें अब मैं हरी मिर्च अब डाल दूँगी। अब इसमें ना धसका उड़ेगा ना कुछ, क्योंकि हमारा मसाला पक चुका है। अब इसमें मैंने हींग भी डाल दी है। हींग आप अच्छी क्वालिटी की अगर यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला है।
इसलिए हींग को थोड़ा ध्यान से यूज़ कीजिएगा, ज़्यादा नहीं। और यहाँ पे मैंने जो आलू का घोल बना के रखा हुआ था पहले से ही, उसको मैं डाल दूँगी। चार आलू, मैंने ये तीन आलू लिए, चार भी नहीं पूरे लिए, मैंने तीन ही आलूओं का घोल बनाया था। और अच्छे से आप इसे मैश कर लीजिएगा मैशर से, और इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। देखिए कितनी हमारी ग्रेवी बन चुकी है उसके लिए, कितना गो अच्छे से तैयार हो चुका है और कलरिंग से भी पता चल रहा है कितना अच्छे से। अब इसमें थोड़ा सा नमक मैंने और डाला है क्योंकि मुझे लगा कि शायद थोड़ा सा कम है, इसलिए आप अपने स्वाद के अनुसार ही डालिएगा, ज़्यादा मत डाल दीजिए क्योंकि छोलों में पहले से भी डला हुआ है। देखिए हमारे छोले अच्छे से काले भी हो चुके हैं और कलर भी अच्छा आ रहा है। अब जब इसमें और जाएंगे अच्छे से पकेंगे तब और अच्छा कलर आने वाला है। देखिएगा एकदम मार्केट जैसा बिल्कुल आसान तरीके से घर पे बनाएं आप, इतने टेस्टी कि उंगलियां चाटते रह जाएं घर वाले। तो आप आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिए। देखिए ये मैंने चाय पत्ती का पानी था, वही पानी यूज़ कर रही हूँ मैं, अलग से पानी यूज़ नहीं कर रही। और आप भी वही पानी यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा होगा क्योंकि उसमें ऑलरेडी हमारी इलायची थी और चाय पत्ती का भी टेस्ट था, तो हमारा सारा टेस्ट वगैरह अच्छे से आ गया और इसमें नमक भी होगा हमारा, तो इसलिए ज़्यादा नमक मत डालिएगा। अब देखिए कलरिंग से आपको समझ में आ रहा होगा कि कितना अच्छा है। अब इसमें मैं डालूँगी चना मसाला, जो कि छोले मसाला है। अब मैं यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच डाली है मैंने। अच्छे से आप डालिएगा मसाला, अगर आप डाल रहे हैं तो अच्छे से एक से डेढ़ चम्मच तो डालिएगा ही डालिएगा। मैं यहाँ पर गरम मसाले का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि गरम मसाला बहुत ज़्यादा गले में प्रॉब्लम करता है, इसलिए मैं नॉर्मल बिना गरम मसाले के बनाना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। देखिए कितने अच्छे से हमारी सब्ज़ी भी तैयार हो चुकी है अच्छे से, आप देख ही रहे होंगे कैसी समझ में आ ही रहा होगा। अब हम बनाएंगे यहाँ पे पुलाव। ये मैंने नॉर्मल एक मीडियम साइज़ की कटोरी ली है, इससे मैंने ढाई कटोरी, दो कटोरी सॉरी दो कटोरी मैंने यहाँ पे चावल लिए, बासमती चावल है, जिसे मैं अच्छे से सब वॉश कर लूँगी और अच्छे से थोड़े से पाँच से दस मिनट के लिए मैं इन्हें फूलने के लिए रख दूँगी। अब इसे मैं रख दिया है मैंने और तब तक हम तैयारी कर लेते हैं, अपने कुकर को हीट कर लेते हैं थोड़ा सा। दो चमचे मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया हुआ है, आप चाहें तो देसी घी भी ले सकते हैं। और मैंने यहाँ पे जीरा, काली मिर्च, लौंग, इलायची और तेज़ पत्ता लिया है, तीन से चार तेज़ पत्ता है। अब इन सभी मसालों को सबको डाल देंगे हम। और ये मैं अपने मम्मी पापा की एनिवर्सरी के लिए लंच तैयार कर रही हूँ, तो ये वीडियो शायद आए तो शायद थोड़ा सा लेट हो जाएगी, लेकिन बहुत अच्छा बना था, तो इसलिए देखिए आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ऐसा नहीं है कि मैं बोल ही रही हूँ, आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि हाँ सच में अच्छा बनता भी है या नहीं बनता है। तभी आप लाइक कीजिएगा, वरना कोई बात नहीं है। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये बना के।
और बहुत आसानी से बन गए थे। देखिए हमारे चावल अच्छे से फूल चुके हैं, अच्छे से एकदम से खिले खिले हैं। और आप जब भी चावल बनाएं तो थोड़ा सा उन्हें दस मिनट के लिए रख दें। और यहाँ पे मैंने मैदा पहले से ही तैयार कर ली थी, उसकी क्लिप ऐड नहीं की है मैंने। मैदा आप नॉर्मल, ना ज़्यादा गीली होनी चाहिए ना ज़्यादा टाइट होनी चाहिए, आप थोड़ी सी सही सी रखिएगा जिससे कि भटूरे आसानी से बन जाए। ये मैंने अपनी मम्मी से सीखा है। तो पहले लोई को हम अच्छे से बेल लेंगे और फिर उसके बाद थोड़ा सा हाथों से उसे हम थपथपा देंगे, पीट देंगे, जिससे कि मार्केट में जैसे आपने देखे होंगे हाथों से वो लोग बनाते हैं, वैसे आप कर देंगे तो आपके भटूरे एकदम गोल और फूलने वाले अच्छे आते हैं। तो आप भी ऐसे ही बनाइएगा। देखिए मेरे भी मैं बना रही हूँ, मैंने अपनी मम्मी से ही सीखे हैं ये बनाना। मेरी मम्मी बहुत अच्छे भटूरे बनाती हैं। और ये मैदा मैंने जो है नॉर्मल पानी से, प्लेन वाटर से गूँथी है, इसमें कुछ और नहीं मिलाया है, सिंपल है। इसमें ना कोई सोडा है, ना कोई दही है, ना ही कोई दूध है। देखिए आप कितनी अच्छी से हमारी थाली तैयार है। सैलेड भी है, थोड़ा सा पुलाव भी है, थोड़ा सा हींग का अचार भी है। आप देख ही सकते हैं, आपको समझ आ रहा होगा कि हाँ थाली अच्छी बनी है हमारी। और ये मेरे मम्मी पापा के लिए है मेरी तरफ से एक छोटा सा gift. I hope you like the video guys. Thanks for watching.